Hello and welcome friends, Python का एक question है class 12 के point of view से, आई उसको देखते हैं, अब question क्या है, यहाँ पर यह दोनों ही, हमने dictionary बनाई है, दोनों को एक साथ लेके आने हैं, तो एक साथ लेके आने का तरीका क्या है, जैसे अगर आपको लगता है, कि हम जैसे string के साथ करते हैं, plus लगा करके, या फिर list के साथ करते हैं, प्लस लगा करके जोडते हैं, तो क्या यहाँ पर भी वो formula काम करेगा, वो तरीका काम करेगा, तो यहाँ जैसे ही आप print लगाएंगे न, तो पहला है dict exam, तो dict exam को मैं यहाँ से करता हूँ copy और यहाँ पर कर देता हूँ paste, ठीक है, plus का निशान लगाता हूँ, जो की पहला जो दिमाग में बात आती है, सबसे पहले वो यही आती है कि plus लगा करके, और दोनों को concatenate कराया जा सकता है, ऐसा पहले हुआ है, लेकिन चुकि यह dictionary है, तो plus लगाने पर यह generate करेगा error, तेकि यहाँ पी, इसको मैंने save कर लिया already, तो यहाँ पे unsupported operand type plus दे रह है, चिक है, operand का, तो अभी हम क्या करेंगे, अभी इसको change करते हैं, तो दूसरा तरीका क्या है, दूसरा तरीका एक update नाम का जो है function है, उसका use करके है, तो यहाँ पर अगर हम print करवाते हैं, और बल्कि यहाँ पर update कर देते हैं, किस तरीके से update करेंगे, देखिए, यहाँ इक्जाम पर लिखेंगे, Dict, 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 Dict और underscore लगा कर लिखेंगे exam, underscore exam, तो यह ओगया २ इक्ण लिखेंगे मिखनेके बाद यहां पर क्या करेंगे यहां टॉं यहां पर इग्जाम को ही परिंट कर वा हैं तो यहां पर लिख दिया है डिक्ट अब जैसे ही डिक्ट एक्जाम लिखेंगे और इसको F5 करके रन कराएंगे तो अब देखेंगे कि एक्जाम आसकाई Year 2023 टोटल 500 पासमाक 165 यह सारी चीजे एक साथ प्रिंट होके आएंगे तो F5 करते हैं चलते एक पर देखते हैं तो यहाँ पर प्रेस करना है आपको F5 और F आपको प्रिंट होती हुई नजर आ रही है तो जब भी इस तरह का question दिया जाएं तो याद रखें का update जो है अगर दोनों को जोड़ना है एक साथ लेके आना है तो आप update का use करके लेके आ सकते हैं सबसे आसान है update ठीक है